चाणक्य ने कहा था कि दूसरों की गलतियों से सीखो। अगर खुद की गलतियों से सीखोगे, खुद के ऊपर एक्सपेरिमेंट करोगे तो ये ज़िंदगी तो छोटी पड़ेगी। आज मैं बता रहा हूँ आपको एक ऐसी मिस्टेक जो हर aspirant करता है, जो नहीं करता है वो सेलेक्ट होता है। अगर आप मेरे से पूछेंगे कि सर आपकी नज़र में आज तक का सबसे चमत्कारिक सिलेक्शन आपके सामने कौन सा था, तो मैं कहूँगा एक मेरे सीनियर अपने सेवन्थ ईयर में सेलेक्ट हुए थे और वो अपने फर्स्ट ईयर में ही mbbs थे, that is मियाँ बीवी बच्चों समेत, क्योंकि जब उनका एडमिशन हुआ था तो उनके दो बच्चे थे। आज कहानी बता रहा हूं एक मेरे ऐसे सीनियर की जिन्होंने एक साल ट्राई किया, दूसरे साल ट्राई किया, तीसरे साल ट्राई किया और चौथे साल भी फेल होने के बाद तैयारी क्विट कर दी। वो अलवर डिस्ट्रिक्ट के रहने वाले थे। उन्होंने सीकर में एक इंस्टीट्यूट ज्वाइन किया to teach the pre medical aspirants and he decided to teach physics. उन्होंने एक साल पढ़ाया, दूसरे साल पढ़ाया और जब दूसरे साल का रिजल्ट आया तो उनका एक स्टूडेंट सेलेक्ट हो गया था मौलाना आज़ाद medical कॉलेज में, दिल्ली। मतलब वो ऑल इंडिया अंडर 100 रैंक में था। तो मेरे सीनियर ने सोचा कि यार मैं खुद सेलेक्ट नहीं हुआ और मैं जिन बच्चों को पढ़ा रहा हूं वो एमएमसी में जा रहे हैं। सिक्स्थ ईयर में, मतलब 4 साल ट्राई किया, 2 साल पढ़ाया, अब छोड़ दिया पढ़ाना और सोचा कि यार जब मेरा स्टूडेंट एमएमसी में जा सकता है तो मैं सिर्फ सेलेक्ट भी नहीं हो सकता। So what he did is, उनके पास, क्योंकि वो लगभग हर जगह से कोचिंग ले चुके थे, कोटा, सीकर, जयपुर, दिल्ली, हर जगह से, हर साल अपनी जगह चेंज करी। अब की बार उन्होंने क्या किया कि किसी इंस्टीट्यूट का कंटेंट कुछ नहीं पढ़ा, कुछ भी नहीं किया, सिर्फ एक काम किया, 10 साल के पेपर लिए, हर पेपर की 10 फोटो स्टेट करवाई, हर पेपर की 10 फोटो स्टेट और हर पेपर को 10 बार सॉल्व किया। मतलब अगर आप 180 क्वेश्चन मानते हैं, पहले के टाइम में 200 होते थे AIPMT प्री में, तो 200 क्वेश्चन 10 पेपर में मतलब 2000 क्वेश्चन, उनको 10 बार करेंगे तो 20,000 क्वेश्चन, और हर क्वेश्चन में 4 ऑप्शन है तो 80,000 क्वेश्चन जो किसी के पास में है, मतलब प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन सर सबके पास में होते हैं, इसलिए कोई नहीं करता है। सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही है कि हम उस चीज़ की वैल्यू ही नहीं करते जो हमारे पास में है और वैल्यूबल है। हवा, पानी, कपड़े, मकान, रोटी कोई खास वैल्यू नहीं है। आईफोन और बीएमडब्ल्यू की बहुत वैल्यू है। हवा गायब कर दी जाए तो कुछ देर के लिए क्या होगा? हर exam की तैयारी में कुछ नीड्स होती है, कुछ डिजायर्स होती हैं। आपकी नीड प्रीवियस ईयर पेपर्स और एनसीईआरटी हैं। डिजायर्स कोटा के किसी कोचिंग के नोट्स, दिल्ली के किसी कोचिंग के नोट्स, टॉपर के नोट्स, पास वाले भैया के नोट्स, दीदी के नोट्स, उन सर के नोट्स, मेक्स नो सेंस। अगर आप एक चीज में बिलीव करते हैं और उसी के पीछे लग जाते हैं, no one can stop you being successful, no one. Exam में सक्सेस होने के लिए करना वही पड़ता है, पर दूसरे से ज्यादा बार, क्योंकि आपको बीट दूसरों को करना है। This is what competition is. Life में आपको अपने आप को बीट करना होता है, but in the competition you have to beat yourself. तो मेरे बॉस का नाम रामा अवतार था। उनका सरनेम नहीं बता रहा हूं क्योंकि आप में से कई लोग उनको सर्च करने पहुंच जाएंगे। इस बंदे को टीच करने के बाद में ये पता लगा कि 10 साल के पेपर कर लो बहुत है। मैं आपको आज बता रहा हूं, 10 साल के पेपर कर लो बहुत है, मन से करो। कई बच्चे तो क्या करते हैं कि क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, जो आंसर है उसके ऊपर फोकस है, साइड वाले 3 ऑप्शन हंस रहे होते हैं उस वक्त, अच्छा बेटा हमको भूल रहा है, अगले exam में हम ही आएंगे तेरे पास। जो आंसर है वो इस पेपर का आंसर है, बाकी 3 ऑप्शन अगले पेपर के आंसर हो सकते हैं। जो एग्जामिनर पेपर सेट करता है वो साइड में नहीं देखता है, वो पीछे देखता है, पहले क्या दिया था उसी को मॉडिफाई करता है। तो आप इस चीज को समझ लें कि कोई महान साइंस नहीं है exam में सेलेक्ट होना या लाइफ में सक्सेसफुल होना, बट आपको एक ही चीज़ बार-बार करनी होती है। मैं आज के 2 दिन पहले जेफ बेजोस का एक इंटरव्यू देख रहा था।
जेफ बेजोस ने कहा कि अमेज़न पर लोग आते हैं, चीजें ऑर्डर करते हैं और हम कहते हैं that we will deliver it tomorrow, then we deliver it tomorrow. और जैसी फोटो वेबसाइट पर दिखाते हैं वही डिलीवर करते हैं। और ये काम हम 20 सालों से कर रहे हैं बिना किसी गलती के, इसलिए हम अमेजॉन हैं। वेबसाइट बनाकर सामान कोई भी बेच सकता है, लेकिन 20 सालों तक उसी क्वालिटी के साथ बेचना डिफरेंस पैदा करता है। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन कोई भी सॉल्व कर सकता है, लेकिन 10 सालों के पेपर 10 बार हर एक ऑप्शन के साथ में सॉल्व करना असली डिफरेंस पैदा करता है। तो हम रामावतार बोस से क्या सीखेंगे, क्या सीख सकते हैं कि कोई सी भी एक चीज पकड़ लो, फिर मत छोड़ो। हर 3 दिन में स्ट्रेटेजी चेंज मत करो। मैं पिछले 4 Video से एक ही बात कह रहा हूं, solve previous year papers as much as possible. समझ में आ गया? बहुत जरूरी है कि आप ऑप्शंस टू ऑप्शन पकड़ें, ईयर टू ईयर पकड़ें, सब्जेक्ट टू सब्जेक्ट पकड़ें, अपनी कमियों को देखें, कॉन्सेप्ट्स के ऊपर काम करें, आप फोड़ दोगे। मैं बार-बार कहता हूं करना वही है, बस दूसरों से ज्यादा बार। आज समझ जाओ या 2 साल बाद समझ में आएगा। Thank you.